Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। एक नए दिन के साथ फिर से आपका स्वागत है Studykar पर। आज के इस इंपॉर्टेंट लेक्चर में हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं 22 अप्रैल 2024 के मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जोड़ देखिएगा। चलिए पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो पहला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस कब मनाया जाता है, यानी नेशनल सिविल सर्विस डे कब सेलिब्रेट किया जाता है इंडिया में? आंसर हो जाएगा 21 अप्रैल को। तो हर साल 21 अप्रैल को सिविल सर्विस डे मनाया जाता है इंडिया में। दोस्तों, इसकी शुरुआत हुई थी 2006 को, यानी कि यह दिवस पहली बार 2006 में मनाया गया था। अब इसका उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है जो हमारे सिविल सर्वेंट होते हैं उनको मोटिवेट करना। तो सिविल सर्वेंट को मोटिवेट करने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। अब आपसे सवाल पूछा जा सकता है कि राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस क्यों मनाया जाता है, इसके पीछे का कारण क्या है? तो 21 अप्रैल 1947 को उस समय के गृह मंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने प्रशासनिक सेवा के अधिकारियों को संबोधित किया था और उन्हें भारत का स्टील फ्रेम कहा था। तो इसी भाषण को याद रखने के लिए ही 21 अप्रैल को सिविल सेवा दिवस मनाया जाता है इंडिया में। दोस्तों, सिविल सेवा की बात आई है तो आपको एक क्वेश्चन जरूर याद रखना है कि भारत में सिविल सेवा का जनक किसे कहा जाता है? तो चार्ल्स कॉर्नवालिस को भारत में सिविल सेवा का जनक कहा जाता है। देखिए, यहाँ पर हमने एक दिवस को डिस्कस किया हुआ है, तो हाल में मनाए गए प्रमुख दिवस डिस्कस कर लेते हैं। तो आप इनको नोट करते जाइएगा, एक बार आपका रिवीजन हो जाएगा। विश्व लीवर दिवस कब मनाया जाता है? 19 अप्रैल को। 2024 की थीम क्या रही है? Keep your liver healthy and disease free. विश्व विरासत दिवस मनाया गया है 18 अप्रैल को और इसकी थीम रही है डिस्कवर एंड एक्सपीरियंस डाइवर्सिटी। विश्व कला दिवस कब मनाया गया है? 15 अप्रैल को। विश्व क्वांटम दिवस मनाया गया है 14 अप्रैल को। इसके अलावा डॉक्टर बी आर अंबेडकर की जयंती मनाई गई है 14 अप्रैल को। विश्व चगास रोग दिवस कब मनाया गया है? 14 अप्रैल को। और 13 अप्रैल को मनाया गया था अंतर्राष्ट्रीय पगड़ी दिवस। 13 अप्रैल को जलियांवाला बाग नरसंहार दिवस भी मनाया गया था। और दोस्तों, 13 अप्रैल को वैसाखी भी मनाई गई है 2024 में। अब आपको वैसाखी के बारे में जितनी जानकारी पता हो वो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और विश्व पार्किंसंस दिवस कब मनाया गया है? 11 अप्रैल को। इसके अलावा राष्ट्रीय सुरक्षित मातृत्व दिवस मनाया गया है 11 अप्रैल को। विश्व होम्योपैथी दिवस कब मनाया गया है? 10 अप्रैल को। दोस्तों, वर्ल्ड हेल्थ डे कब मनाया गया है? 7 अप्रैल को। तो इसकी थीम भी आप याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट थीम है, माई हेल्थ माई राइट। और राष्ट्रीय हस्त निर्मित दिवस कब मनाया गया है? 6 अप्रैल को। राष्ट्रीय पुस्तकालय दिवस कब मनाया गया है? 6 अप्रैल को। इसके अलावा राष्ट्रीय समुद्री दिवस 5 अप्रैल को। अंतर्राष्ट्रीय खदान जागरूकता दिवस मनाया गया है 4 अप्रैल को।
विश्व ऑटिज्म जागरूकता दिवस 2 अप्रैल को, आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का स्थापना दिवस मनाया गया है 1 अप्रैल को, और 1 अप्रैल को ही उत्कल दिवस या ओडिशा दिवस मनाया गया है। आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन भी दबा लें, जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। आप हमारे व्हाट्सएप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इसके अलावा आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने के लिए आपको टेलीग्राम पर जाना है और Studykar ऑफिशियल सर्च करना है। तो जैसे ही आप Studykar ऑफिशियल सर्च करेंगे हमारा चैनल आ जाएगा, उससे ऐड हो जाना है तो आपको पीडीएफ मिल जाएंगी। देखिए दोस्तों, कुछ दिनों से आपको पीडीएफ नहीं मिल पा रही थी क्योंकि मैं बहुत बिजी था, तो इसके कारण पीडीएफ अपलोड नहीं हो पाई है। तो जो भी पीडीएफ आपको उपलब्ध नहीं हुई है, आने वाले समय में उसको अपलोड कर दिया जाएगा। आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। ऐप पर आपको paid course, e book, test series, PDF class note, daily quiz ये सभी मिल जाएगा। और monthly current affairs, yearly current affairs की Ebook आपको ऐप पर ही मिल जाएगी, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में। तो इन सभी को प्राप्त करने के लिए ऐप को जरूर डाउनलोड करें। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी एनएसजी के महानिदेशक कौन बने हैं? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आंसर हो जाएगा नलिन प्रभात। तो दोस्तों, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी एनएसजी के महानिदेशक बने हैं नलिन प्रभात। काफी इंपॉर्टेंट नियुक्ति है। दोस्तों, नलिन प्रभात की बात करें तो वो वर्तमान में सीआरपीएफ में अतिरिक्त महानिदेशक के पद पर काम कर रहे थे और अब उनको एनएसजी का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। यहां पर आप नलिन प्रभात को देख सकते हैं। इससे पहले एनएसजी के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार संभाल रहे थे दलजीत सिंह चौधरी, जो कि एसएसबी के प्रमुख हैं। तो ये सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट आप नोट करते जाइएगा। देखिए दोस्तों, यहां पर बात हुई थी एनएसजी की यानी नेशनल सिक्योरिटी गार्ड की, तो इसके बारे में कुछ बेसिक जानकारी डिस्कस कर लेते हैं। तो यह एक आतंकवाद विरोधी इकाई है, यानी ऐसी यूनिट है जिसका काम है आतंकवाद को रोकना। इसकी स्थापना 16 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को हुई थी और यह गृह मंत्रालय के अंतर्गत काम करने वाली एक संस्था है। अर्धसैनिक बलों के कुछ प्रमुख डिस्कस कर लेते हैं। जैसे अगर आपसे पूछा जाए एसएसबी के महानिदेशक कौन है? दलजीत सिंह चौधरी। बीएसएफ के महानिदेशक कौन है? नितिन अग्रवाल। सीआरपीएफ के महानिदेशक कौन है? अनीस दयाल सिंह। काफी महत्वपूर्ण है ये पॉइंट। और सीआईएसएफ के महानिदेशक कौन है? नीना सिंह। आलोक शर्मा एसपीजी के निदेशक हैं। राहुल रसगोत्रा आईटीबीपी के महानिदेशक हैं। गुरबीर पाल सिंह एनसीसी के महानिदेशक हैं। Rakesh Pal Indian coast guard के महानिदेशक हैं और पीयूष आनंद एनडीआरएफ के महानिदेशक हैं। तो ये हैं भारत के अर्धसैनिक बलों के प्रमुख। अगला क्वेश्चन है, सूखे और भीषण गर्मी के कारण लक्ष्मण तीर्थ नदी सूख गई है, यह किस नदी की सहायक नदी है?
आंसर हो जाएगा इसका कावेरी। तो दोस्तों, लक्ष्मण तीर्थ नदी किस नदी की उपनदी या सहायक नदी है? तो वो है कावेरी। और ये लक्ष्मण तीर्थ नदी सूखे और भीषण गर्मी के कारण सूख गई है, जिसके कारण पानी की दिक्कत आ गई है और कावेरी नदी पर भी इसका प्रभाव पड़ा है। दोस्तों, इस नदी के सूखने से कावेरी नदी का जो फ्लो था, जो प्रवाह था, वो कम हो गया है। तो इस प्रकार से कावेरी नदी पर भी इस नदी के सूखने का प्रभाव पड़ा है। दोस्तों, कावेरी नदी के बारे में आपको बेसिक जानकारी पता होनी चाहिए, तो चलिए इसकी बेसिक जानकारी डिस्कस कर लेते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए कावेरी नदी का उद्गम कहाँ से होता है, कहाँ से निकलती है ये कावेरी नदी, तो कर्नाटक के कूर्ग जिले की ब्रह्मगिरी पहाड़ियों से कावेरी नदी निकलती है। कावेरी नदी की जो लंबाई बताई जा रही है वो बताई जा रही है लगभग 800 किलोमीटर। काफी इंपॉर्टेंट है, ये बात आपको याद रखनी होगी। इसका बेसिन कितने राज्यों में फैला हुआ है? तो तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल और केंद्र शासित प्रदेश पुदुचेरी में इसका बेसिन फैला हुआ है। दोस्तों, इसकी सहायक नदी कितनी है? तो लगभग इसकी 21 सहायक नदियां हैं। तो इनमें से प्रमुख हैं हरंगी, हेमावती, सिमसा और अर्कावती। और दाईं ओर से कौन-कौन सी नदियां इसमें मिलती हैं? तो लक्ष्मण तीर्थ, कंबानी और सुवर्णावती, भवानी, नोइल और अमरावती, ये सभी नदियां कावेरी नदी से मिलती हैं। और दोस्तों, ये जो कावेरी नदी है जाकर के कहाँ मिल जाती है? तो बंगाल की खाड़ी में यह मिल जाती है समुद्र से। तो ये है बेसिक जानकारी कावेरी नदी की। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, आरबीआई ने अजीत कुमार केके को किस बैंक का एमडी नियुक्त किया है? आंसर हो जाएगा इसका धनलक्ष्मी बैंक। तो धनलक्ष्मी बैंक के एमडी और सीईओ कौन बने हैं? अजीत कुमार केके। उनकी नियुक्ति तीन साल के लिए की गई है। और दोस्तों, आपको याद रखना है कि अजीत कुमार केके ने सिवन जेके का स्थान लिया है। बात आई है यहां पर आरबीआई की, तो आरबीआई के बारे में बेसिक जानकारी डिस्कस कर लेते हैं। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। और इसकी स्थापना कब हुई थी? एक अप्रैल 1935 को। वर्तमान में शक्तिकांत दास इसके गवर्नर हैं। और आपको याद रखना है कि एम राजेश्वर राव और स्वामीनाथन जे, टी रविशंकर और एम डी पात्रा इसके डिप्टी गवर्नर हैं। और आरबीआई की स्थापना किस एक्ट के तहत की गई थी? तो आपको याद रखना है कि आरबीआई की स्थापना Reserve Bank of India Act 1934 के तहत की गई थी। तो ये बेसिक जानकारी आप आरबीआई के बारे में भी नोट कर सकते हैं। धनलक्ष्मी बैंक के बारे में भी बेसिक जानकारी डिस्कस कर लेते हैं। तो इसकी स्थापना 1927 में की गई थी और इसका हेडक्वार्टर है त्रिशूर, केरल में। और इसकी टैगलाइन है तन मन धन।
कुछ निजी बैंकों के सीईओ और एमडी डिस्कस कर लेते हैं, जैसे एक्सिस बैंक के सीईओ और एमडी हैं अमिताभ चौधरी, बंधन बैंक के चंद्रशेखर घोष, कोटक महिंद्रा बैंक के अशोक वासवानी, इंडस इंड बैंक के सुमित कंठपालिया और बैंक ऑफ वेस्ट के नंदिता बख्शी। इसके अलावा आईसीआईसीआई बैंक के संदीप बख्शी, एचडीएफसी बैंक के सीईओ हैं शशिधर जगदीशन, आईडीएफसी बैंक के महेंद्र शाह, यस बैंक के प्रशांत कुमार और सिटी यूनियन बैंक के एन कमाकोदी हैं। तो ये हैं निजी बैंकों के एमडी और सीईओ। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है आपसे, आर्टेमिस समझौते में शामिल होने वाला उनतालीसवां देश कौन बना है? तो यूरोप महाद्वीप का एक छोटा सा देश है स्लोवेनिया, तो वो अभी हाल ही में आर्टेमिस समझौते में शामिल हुआ है। इससे पहले 16 अप्रैल 2024 को आर्टेमिस समझौते में एक और देश शामिल हुआ था, वो था स्वीडन। तो स्वीडन अड़तीसवां ऐसा देश था जो कि आर्टेमिस समझौते में शामिल हुआ था। अब आपके माइंड में एक सवाल आ रहा होगा कि ये आर्टेमिस समझौता क्या है, किसको लेकर के ये समझौता किया जाता है? तो दोस्तों, आर्टेमिस समझौता बाहरी अंतरिक्ष क्षेत्र से संबंधित समझौता है, जो कि अमेरिकी विदेश विभाग और नासा के द्वारा अन्य देशों के साथ किया जाता है। यानी कि अमेरिकी विदेश विभाग और नासा मिलकर के अन्य देशों के साथ ये समझौता करते हैं। इस समझौते पर हस्ताक्षर कब हुए थे? 13 अक्टूबर 2020 को। दोस्तों, इस समझौते का उद्देश्य क्या है? तो इसका उद्देश्य है जो बाहरी अंतरिक्ष है, बाहरी अंतरिक्ष का मतलब पृथ्वी के बाहर, जैसे चंद्रमा, मंगल, धूमकेतु, क्षुद्र ग्रह और जो भी और अन्य अंतरिक्ष है, उसका उपयोग किस प्रकार से किया जाए, इसके लिए सिद्धांत स्थापित किए जाएं। तो इसको लेकर के एक समझौता होता है जिसे हम आर्टेमिस समझौता बोलते हैं। इसके संस्थापक सदस्य कौन कौन हैं? Australia, Canada, Italy, Japan, Luxembourg और यूएई और यूनाइटेड किंगडम। तो ये इसके संस्थापक सदस्य हैं। और भारत इस समझौते में कब शामिल हुआ था या भारत ने कब इस समझौते पर हस्ताक्षर किए थे? 22 जून 2023 को। 2024 में आर्टेमिस समझौते में कौन-कौन से देश शामिल हुए हैं, चलिए इसको भी डिस्कस कर लेते हैं। तो 23 जनवरी 2024 को बेल्जियम शामिल हुआ था, 9 फरवरी 2024 को यूनान शामिल हुआ था, 15 फरवरी 2024 को उरुग्वे शामिल हुआ था, 15 अप्रैल 2024 को स्विट्जरलैंड भी शामिल हुआ था और 16 अप्रैल 2024 को स्वीडन शामिल हुआ है और 19 अप्रैल 2024 को स्लोवेनिया शामिल हुआ है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर बात आई है स्लोवेनिया की, तो यह यूरोप महाद्वीप में स्थित है और जुब्लजाना इसकी कैपिटल है और वर्तमान में यहाँ के राष्ट्रपति हैं नताशा पिर्क मुसर और प्रधानमंत्री हैं रॉबर्ट गोलोब। तो ये जानकारी आप नोट कर लीजिएगा और इसकी करेंसी भी आपको याद रखना है कि इसकी करेंसी है यूरो। अगला क्वेश्चन है, तूते धारा या अग्नि केली त्योहार किस राज्य में मनाया गया है?
आंसर हो जाएगा इसका कर्नाटक। तो कर्नाटक राज्य में एक महत्वपूर्ण त्योहार मनाया जाता है जिसे तूते धारा या अग्नि केली त्योहार कहा जाता है। इस त्योहार में लोग एक दूसरे पर आग फेंकते हैं, तो ये काफी महत्वपूर्ण त्योहार माना जाता है कर्नाटक में। और ये त्योहार कहाँ पर आयोजित किया जाता है? तो कर्नाटक के मैंगलोर में जो कतील श्री दुर्गा परमेश्वरी मंदिर है वहां पर ये त्योहार मनाया जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लोग एक दूसरे पर आग फेंक रहे हैं। अग्नि केली में नारियल की छाल से बनी एक मसाल होती है जो एक दूसरे पर फेंकी जाती है जला करके। दोस्तों, इस प्रकार से आग से जो खेल खेला जाता है ये लगभग 15 मिनट तक खेला जाता है। चलिए कुछ प्रमुख त्योहार और महोत्सव डिस्कस कर लेते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए परीपली गज मेला किस राज्य में लगता है, तो ये केरल में लगता है। विशु उत्सव जो कि मलयालम नया साल है, ये किस राज्य में मनाया जाता है? केरल में। और तवांग उत्सव अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है। फूलदेई त्योहार उत्तराखंड में। इसके अलावा धनु यात्रा ओडिशा में, नुआखाई त्योहार ओडिशा में, अंबुबाची मेला कहाँ आयोजित किया जाता है? असम में, उत्तरायण गुजरात में और पोंगल और पुथांडू तमिलनाडु में आयोजित किया जाता है। कर्नाटक राज्य की बेसिक जानकारी भी डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहले आप ये इंडिया का मैप देखिएगा और यहाँ पर स्थित है कर्नाटक। कैपिटल क्या है इसकी? बेंगलुरु। और वर्तमान में यहाँ के गवर्नर हैं थावरचंद गहलोत, मुख्यमंत्री हैं सिद्धारमैया। विधान परिषद की 75 सीटें हैं और विधानसभा की 224 सीटें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लामा 3 और रियल टाइम इमेज जनरेटर को किसने लॉन्च किया है? आंसर हो जाएगा मेटा। तो मेटा कंपनी के द्वारा भी हाल ही में लामा 3 और रियल टाइम इमेज जनरेटर का अनावरण किया गया है, यानी उसको लॉन्च किया गया है। यहां पर बात आई है लामा 3 की, तो यह एक भाषा मॉडल है, यानी लैंग्वेज मॉडल है और यह एक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट चैटबॉट्स की तरह काम करता है। दोस्तों, लामा 3 का उपयोग पोयम्स बनाने के लिए, कोड बनाने के लिए, स्क्रिप्ट बनाने के लिए किया जा सकता है। लामा 3 का उपयोग भाषाओं का अनुवाद करने के लिए भी किया जा सकता है, यानी कि इसका उपयोग एक ट्रांसलेटर के रूप में भी किया जा सकता है। बात आई है मेटा की, तो इसे पहले फेसबुक बोला जाता था, यानी कि मेटा कंपनी पहले फेसबुक के नाम से जानी जाती थी और इसकी स्थापना 4 जनवरी 2004 को हुई थी। इसके संस्थापक मार्क जुकरबर्ग और उनके अन्य साथी हैं। मुख्यालय इसका कैलिफोर्निया अमेरिका में है। तो ये जानकारी है मेटा की। साइंस और टेक्नोलॉजी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs डिस्कस कर लेते हैं। तो इसरो ने भारत का लक्ष्य 2030 तक मलबा मुक्त अंतरिक्ष मिशन हासिल करने का रखा है। भारत ने पहली बार फिलीपींस को ब्रह्मोस मिसाइल प्रदान की है। इस पॉइंट को आप जरूर नोट करिएगा। दोस्तों, कुछ समय पहले स्पेस एक्स कंपनी ने मीथेन सेट सैटेलाइट को लॉन्च किया था, जिसका काम था मीथेन का ऑब्जर्वेशन करना।
गया दूरबीन के द्वारा प्राचीन स्टार स्ट्रीम शिव और शक्ति की खोज की गई है। निक्सी के द्वारा भी हाल ही में भाषा नेट पोर्टल को लॉन्च किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक स्तर पर तीसरी सबसे बड़ी चांदी उत्पादक कंपनी कौन बनी है? आंसर हो जाएगा हिंदुस्तान जिंक। तो दोस्तों, वेदांता समूह की एक कंपनी है जिसका नाम है हिंदुस्तान जिंक, तो वह ग्लोबल स्तर पर तीसरी सबसे बड़ी चांदी उत्पादक कंपनी बन गई है। तो एक सर्वेक्षण के अनुसार राजस्थान में इसकी सिंदेसर खुर्द खदान अब दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी चांदी उत्पादक खदान बन गई है। तो दोस्तों, ये जो हिंदुस्तान जिंक कंपनी है, इसका काम होता है जमीन से चांदी निकालना। भारत का सबसे बड़ा चांदी उत्पादक राज्य कौन है? तो वो है राजस्थान। यानी कि भारत में चांदी का सबसे अधिक उत्पादन या चांदी का उत्पादन कहाँ होता है? राजस्थान में। चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? मैक्सिको। इस पॉइंट को भी आप याद रखिएगा। तो अगर हम पूरे वर्ल्ड में बात करें तो नंबर एक पर है मैक्सिको, जहां पर चांदी का उत्पादन सबसे अधिक होता है। दूसरे नंबर पर है चाइना, तीसरे नंबर पर है पेरू और बारहवें नंबर पर कौन है? इंडिया। इस पॉइंट को भी आप याद रखिएगा। तो इंडिया में पूरे विश्व का दो दशमलव सात प्रतिशत चांदी का उत्पादन होता है और मैक्सिको में चौबीस दशमलव आठ प्रतिशत। चलिए दोस्तों, अगले क्वेश्चन का डिस्कशन करते हैं। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आईपीएल चल रहा है तो उसी से रिलेटेड यह क्वेश्चन है। तो 5000 आईपीएल रन बनाने वाले पहले विकेट कीपर कौन बने हैं? तो एम एस धोनी यानी महेंद्र सिंह धोनी ने आईपीएल में 5000 रन पूरे कर लिए हैं और वो ऐसा करने वाले पहले विकेट कीपर बल्लेबाज बने हैं। सबसे ज्यादा आईपीएल रन बनाने वाले विकेट कीपर के मामले में एम एस धोनी पहले नंबर पर हैं। उन्होंने दो सौ इक्यावन मैचों में पांच हजार इक्यावन रन बनाए हैं। दिनेश कार्तिक दूसरे नंबर पर, रॉबिन उथप्पा तीसरे स्थान पर, ऋषभ पंत चौथे और क्विंटन डिकॉक पांचवें नंबर पर हैं। स्पोर्ट्स से रिलेटेड कुछ important current affairs भी डिस्कस कर लेते हैं। तो 250 आईपीएल मैच खेलने वाले दूसरे क्रिकेटर कौन बने हैं? रोहित शर्मा। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। लक्ष्मी बाघान ने 25 मीटर 16 सेंटीमीटर तक सबसे कम लिम्बो स्केटिंग का अभी हाल ही में वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। विजडन के शीर्ष क्रिकेटर के रूप में पैट कमिंस और साइबर ब्रंट को नॉमिनेट किया गया है। आईपीएल का सबसे बड़ा दो सौ सतासी रनों का टीम स्कोर किस टीम ने बनाया है? सनराइजर्स हैदराबाद ने। दोस्तों, इसके अलावा तेरहवें यूरोपियन गर्ल्स मैथमेटिकल ओलंपियाड 2024 में भारतीय लड़कियों ने दो सिल्वर मेडल और दो ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं, यानी कुल टोटल चार मेडल जीते हैं। अगला क्वेश्चन है, सुरेंद्र एस जोधका और किसको डॉक्टर मैलकम आदिशेषिया राष्ट्रीय पुरस्कार 2024 के लिए चुना गया है? आंसर हो जाएगा विकास कुमार। तो विकास कुमार और सुरेंद्र एस जोधका को 2024 का मैलकम आदिशेषिया पुरस्कार प्रदान किया गया है।
दोस्तों, आपको याद रखना है कि जो सुरेंद्र एस जोधका हैं वो जेएनयू के प्रोफेसर हैं, तो उन्हें अभी हाल ही में मैल्कम आदिशेषिया पुरस्कार के लिए चुना गया है और इसके अंतर्गत उन्हें 2 लाख रुपए और एक प्रशस्ति पत्र प्रदान किया गया है। और अजीम प्रेमजी यूनिवर्सिटी के एसोसिएट प्रोफेसर हैं विकास। इसके अलावा अजीम प्रेमजी यूनिवर्सिटी के एसोसिएट प्रोफेसर हैं विकास कुमार, तो उन्हें 1 लाख रुपए और प्रशस्ति पत्र के साथ एलिजाबेथ आदिशेषिया पुरस्कार दिया गया है। बात करते हैं मैल्कम आदिशेषिया पुरस्कार की। स्थापना इसकी सन 2000 में हुई थी और इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? मैल्कम और एलिजाबेथ आदिशेषिया ट्रस्ट के द्वारा। दोस्तों, विकास अध्ययन के क्षेत्र में सामाजिक वैज्ञानिकों के उत्कृष्ट योगदान के लिए यह पुरस्कार प्रदान किया जाता है। और आपको याद रखना है कि 2023 में मैल्कम आदिशेषिया पुरस्कार प्रसिद्ध अर्थशास्त्री उत्साह पटनायक को प्रदान किया गया था। देखिए दोस्तों, यहाँ पर पुरस्कार की बात आई है तो 2024 के हाल ही में प्रदान किए गए पुरस्कार डिस्कस कर लेते हैं। तो अभी हाल ही में वैश्विक असमानता अनुसंधान पुरस्कार जेम्स बायस और बीना अग्रवाल को प्रदान किया गया है। पीएम मोदी जी को order of the Druk Gyalpo दिया गया है भूटान की गवर्नमेंट के द्वारा। प्रभा वर्मा को सरस्वती सम्मान 2023 प्रदान किया गया है। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन बन सकता है ये आपके एग्जाम में कि सरस्वती सम्मान 2023 किसे प्रदान किया गया है? प्रभा वर्मा को। अब आपको कमेंट बॉक्स में यह बताना है कि प्रभा वर्मा को सरस्वती सम्मान किस रचना के लिए दिया गया है। डॉक्टर उमा रेले को महाराष्ट्र गौरव पुरस्कार प्रदान किया गया है। उदय भाटिया और मानसी गुप्ता को डायना मेमोरियल अवार्ड दिया गया है। इसके अलावा रतन टाटा जी को पीवी नरसिम्हा राव मेमोरियल अवार्ड प्रदान किया गया है। अमिताभ घोष को इरास्मस पुरस्कार 2024 दिया गया है और टीएम कृष्णा को संगीत कलानिधि पुरस्कार 2024 प्रदान किया गया है। तो ये थे दोस्तों आज के Current Affairs के क्वेश्चन। चलिए अब हम कल के Current Affairs के क्वेश्चन एक बार रिवाइज कर लेते हैं, फिर इसके बाद जनरल नॉलेज के पिटारे को डिस्कस करेंगे। लास्ट में पूछेंगे आपसे क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। कल का पहला क्वेश्चन था, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष की विश्व जनसंख्या स्थिति 2024 रिपोर्ट के अनुसार भारत की जनसंख्या कितनी पहुंचने का अनुमान है? 144 करोड़। भारत ने पहली बार ब्रह्मोस मिसाइल किस देश को एक्सपोर्ट की है? फिलीपींस। एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में भारत ने कुल कितने मेडल जीते हैं? 9। भारतीय वायुसेना के प्रमुख कौन बने हैं? दिनेश कुमार त्रिपाठी। सोलहवां विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ शुरू हुआ है? अबू धाबी में। दुनिया में पहली बार मिस एआई नामक सौंदर्य प्रतियोगिता आयोजित की जाएगी। इसके अंतर्गत विजेता को कितनी राशि दी जाएगी? बीस हजार डॉलर की। इसके अलावा विश्व लीवर दिवस 2024 कब मनाया जाता है या कब मनाया गया है?
20 अप्रैल को। कंप्यूटर चिप विनिर्माता इंटेल ने भारत के लिए कंपनी का एमडी किसे नियुक्त किया है? संतोष विश्वनाथन को। अंतरिक्ष क्षेत्र के लिए आवश्यक घटकों के निर्माण के लिए सरकार द्वारा कितने प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी एफडीआई की अनुमति दी है? 100 प्रतिशत। और स्काई ट्रैक्स अवार्ड्स के द्वारा किस हवाई अड्डे को विश्व का सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डा चुना गया है? हमाद अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट को। दोस्तों, आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में हम डिस्कस करेंगे भारत के प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान। तो जैसे हेमिस राष्ट्रीय उद्यान लद्दाख में है, नमदाफा नेशनल पार्क अरुणाचल प्रदेश में है और खांग चेंदोंगा नेशनल पार्क सिक्किम में है, गुरु घासीदास नेशनल पार्क छत्तीसगढ़ में, गिर वन नेशनल पार्क गुजरात में, सुंदरवन नेशनल पार्क पश्चिम बंगाल में, जिम कार्बेट नेशनल पार्क उत्तराखंड में, इंद्रावती नेशनल पार्क छत्तीसगढ़ में, कान्हा किसली नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में। दोस्तों, कल के Current Affairs में आपसे पूछा गया था कि सीबीआई के संयुक्त निदेशक कौन बने हैं। आंसर हो जाएगा अनुराग कुमार। तो लगभग सभी लोगों ने इसका आंसर अनुराग कुमार बताया हुआ है। तो दोस्तों, आपसे जो क्वेश्चन पूछा जा रहा है उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। आज का क्वेश्चन है, अंबुबाची मेला किस राज्य से संबंधित है? जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का।